Hello students, welcome to LegalStix Law School. मेरा नाम है काशिफ खान और आज हम बात करेंगे abetment and criminal conspiracy को। सो, ये आईपीसी का हमारा सेवन्थ लेक्चर है। अब तक हमने इस पर छः लेक्चर और बना चुके हैं अलग अलग टॉपिक पर। अगर आपको वीडियो देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। ये जो सारी वीडियोस हम बना रहे हैं ये आपके आने वाले जुडिशरी एग्जाम्स और एपीओ एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे abetment और criminal conspiracy को। इसके पूरे डिटेल में हम डिस्कशन करेंगे, इनके जितने भी एसेंशियल हैं, इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं और यहाँ पर इन दोनों में क्या डिफरेंस है, इनको भी हम आज डिस्कस करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं abetment क्या होता है। तो abetment का जो पूरा प्रोविज़न है वो चैप्टर फाइव में सेक्शन 107 से लेकर सेक्शन 120 तक दिया गया है। आज जो हम डिस्कस करेंगे वो बेसिकली सेक्शन 107, 108 और 108 ए डिस्कस करेंगे। बाकी के जितनी प्रोविज़न है वो पनिशमेंट की बात करते हैं तो उसको आप एक रीडिंग के थ्रू भी देख सकते हैं, या हम उस पर फिर अगर रिक्वायरमेंट होगी तो हम एक और वीडियो बना देंगे। बात करें सेक्शन 107 की, तो सेक्शन 107 बात करता है कि कोई भी पर्सन जो है वो अबेट कर सकता है किसी दूसरे पर्सन को by way of instigation, engaging person in conspiracy और बाय इंटेंशनली एडिंग और इलीगल ओमिशन। अब मतलब क्या होता है इसका? तो पहला जो पॉइंट है यहाँ पे इंस्टिगेशन का, इसका मतलब होता है आपने सामने वाले पर्सन को उकसाया है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे समझना है कि सामने वाले पर्सन को उकसा के आपने जो है कोई अगर उससे क्राइम करवा दिया, ठीक है, intention आपका था किसी दूसरे पर्सन को मारने का, पीटने का, लेकिन आपने देखा कि उसका कोई दुश्मन है, तो आप उसके दुश्मन के पास गए और उसके दुश्मन को बताया कि यार वो इंसान जो है ना वो कल तुम्हें मारने वाला है, इससे पहले तुम उसे मार दो, अगर तुमने उसको नहीं मारा तो वो तुम्हें कल मार देगा। ये लो, ये सारी चीज़ें उसको बताई और सारा कुछ उसको बोला और उससे सामने वाला इंसान भड़क गया और उसने जाके पहले ही जो है आपके दुश्मन को मार दिया। तो ये क्या किया आपने, इंस्टिगेट किया। इसी का जो अगर आप इसको पढ़ते हैं तो इसको आपको एक्सप्लेनेशन वन के साथ हमेशा पढ़ना होता है। एक्सप्लेनेशन वन क्या कहता है कि a person who by wilful misrepresentation और by wilful concealment of material fact which is bound to disclose voluntary cause और प्रिक्योस और अटेम्प्ट टू कॉज और precause a things to be done is said to instigate the doing of that thing। मतलब क्या है कि सिंपल सी बात है कि किसी पर्सन को आपने विलफुली मिसरिप्रेजेंट किया, मतलब कि किसी को पर्सन को आपने जाके कह रहा कि ये जो आदमी है वो बहुत ख़तरनाक है तुम्हारे लिए और अगर तुमने इसको नहीं मारा तो ये कल तुम्हें मार देगा, या कुछ भी टाइप का है ना कि ये जो है तुम्हारे बारे में मोहल्ले में उल्टी सीधी बातें कह रहा है तो तुम्हें इसको मार देना चाहिए। इस तरीके से आपने उसको सामने वाले को जाके भड़काया है, उससे कोई चीज़ मटेरियल फैक्ट जो है वो उसको छुपाई है जो कि आपको उसको बतानी थी। आपने कुछ उल्टी सीधी बातें उसको समझा के उसके कहते हैं ना हम लोग कान भर दिया उसका, उसका ब्रेन वॉश कर दिया। आपने इस तरीके से कुछ चीज़ें करी और सामने वाला पर्सन भड़क गया और उसने जाके कोई क्राइम कर दिया, तो यहाँ पे आप लाइबल होंगे। वो पर्सन उस क्राइम को करने के लिए लाइबल होगा और आप उस क्राइम को इंस्टिगेट करने के लिए जो है लाइबल होंगे, ठीक है। तो abetment बाय इंस्टिगेशन यहाँ पे आपकी liability आ जाएगी। दूसरा पॉइंट कहता है by engaging person in conspiracy. यहाँ पे है कि आपने उस पर्सन के साथ एक एग्रीमेंट किया है कि आप जाके कोई क्राइम करोगे और वो पर्सन ने फिर जाके वो क्राइम कर दिया। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे एक पर्सन है उसके साथ आपने एग्रीमेंट किया कि आप जो है किसी सी पर्सन को जाके उसकी डेथ काउज करोगे, ठीक है, सी पर्सन की जो है आप जाके डेथ काउज करोगे। तो आपने क्या किया, उस पर्सन को लाके एक पॉइजन दिया है और उस पर्सन ने, पर्सन मतलब यहाँ पे हमारा जो है बी मान लेते हैं, यहाँ पे बी पर्सन को आपने लाके पॉइजन दिया है और बी ने क्या किया, उस पॉइजन को उसकी चाय में मिला के सी पर्सन को यहाँ पे उसकी डेथ काउज कर दी। तो यहाँ पे जो है आपका एक्ट क्या था, बाई कॉन्स्पेरेसी था। या फिर हम एग्जांपल के तौर पर ले लें, एक जो है घर का नौकर है, घर के नौकर ने क्या किया, एक डाकुओं के साथ एग्रीमेंट किया कि जब वो रात में जब घर में आएंगे डकैती करने के लिए तो उस टाइम वो घर का दरवाज़ा खुला रखेगा। ये उसके बीच में एग्रीमेंट हुआ, रात में उसने दरवाज़ा खुला रखा, डाकू आए, घर में से सारा सामान लेके चले गए। तो यहाँ पे जो सर्वेंट का एक्ट था वो क्या था, बाई कॉन्स्पेरेसी, ठीक है। यहाँ पे एक्ट होना बहुत ज़रूरी है, सामने उस एक्ट का होना बहुत ज़रूरी है, तभी यहाँ पे आप abetment टू कॉन्स्पिरेसी के थ्रू लायबल होंगे, अदरवाइज आप abetment टू कॉन्स्पिरेसी में लायबल नहीं होंगे। देन थर्ड पॉइंट आता है आपका इंटेंशनली एडिंग और इलीगल ओमिशन। एडिंग का मतलब क्या है कि सामने वाले को कोई आपने हेल्प करी। हेल्प कैसे करी कि दो लोग लड़ रहे थे, एक पर्सन को जाकर के आपने डंडा दे दिया और कहा कि इस डंडे से उसको मारो, ज़्यादा चोट लगेगी, तो उस पर्सन ने उस डंडे से उसको मार दिया। और बाई इलीगल ओमिशन का मतलब है कि कोई पर्सन यहाँ पे एक लायबल था कुछ काम को करने के लिए। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर पुलिस जो है वो लायबल है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। पुलिस एक पब्लिक प्लेस में खड़ी थी, दो लोग वहाँ पे लड़ रहे हैं, पुलिस उसको बचाने जा रही है, तो आपने पुलिस वाले को कहा कि अरे सर इन लोग का तो रोज़ का धंधा, रोज़ मारपीट करते हैं, लड़ने दीजिए सर, एक दूसरे का सर फूटेगा ना वो सही रहेगा, रहने दीजिए। पुलिस क्या करता है, आपकी बात सुन के जो है उन लोगों को बचाने नहीं जाता है। तो इस सिचुएशन में आपने क्या किया है, इलीगल ओमिशन के थ्रू जो है सामने वाले पर्सन को क्या किया है, कोई उसका जो काम था उसको करने से रोका है और एक ऑफेंस वहाँ पे हो गया, ठीक है। तो ये बेसिकली इन सारे सिचुएशन में आप क्या होंगे, abetment के लिए लायबल होंगे और जो पर्सन उस एक्ट को करेगा या ओमिशन करेगा वो उस काम को करने के लिए लायबल होगा। इसी का जो है एग्जाम्पल जो है एक्सप्लेनेशन टू में आपको देखने को मिलेगा। ये कहता है whoever either prior to और at the time of commission of the act does anything और in order to facilitate the commission of that act and thereby facilitate the commission thereof is said to aid the doing of thing. मतलब कि उस जब क्राइम हो रहा है उससे पहले या उस क्राइम के होते वक्त उसने कोई भी तरीके का एडिंग सामने वाले पर्सन को प्रोवाइड किया, कोई भी चीज़ फैसिलिटेट प्रोवाइड की कि सामने वाले पर्सन जो है अंदर से जो है डकैती करके आएगा और आप उसको बाइक में बैठा के लेके भाग जाओगे, या फिर उसको पहले जो है आपने कोई चीज़ सप्लाई उसको प्रोवाइड करी है, तो इन सिचुएशन में आपका उसके साथ कोई एग्रीमेंट नहीं था लेकिन आपने उस चीज़ को आउट ऑफ सडन उसी टाइम जो है प्रोवाइड कर दिया, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, वहाँ पे आपकी liability बन जाएगी, ठीक है। ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। नेक्स्ट आपका आता है, बहुत इंपॉर्टेंट केसेस हैं इसमें। पहला है वकील Yadav versus state of Bihar का 2000 का ये केस है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि abetment जो है एक डिफरेंस ऑफेंस है, यहाँ पे एक डिफरेंट ऑफेंस है abetment. अगर कोई ऐसा ऑफ एक्ट आप उससे करवा रहे हैं abetment के थ्रू जो अपने आप में एक ऑफेंस है, मतलब किसी से आपने मर्डर करवाने के लिए उसको इंस्टिगेट किया, उसको उत्साया है, तो उस केस में आप उकसाने के लिए लायबल होंगे और वो सामने वाला पर्सन जो है वो abetment के लिए यहाँ पे लायबल होगा। ये बेसिकली यहाँ पे पॉइंट है। देन आता है क्वीन वर्सेस मोहित का केस। इसमें सती का बेसिकली ये केस है। सती का केस यहाँ पे ये है कि औरत जो है वो अपने आप को जो है वो अपनी हस्बैंड की चिता के साथ जलाने जाती है और लोग जो है वहाँ पे राम राम जो है वो चिल्ला रहे हैं और उसको एक तरह से इंसाइट कर रहे हैं कि वो अपने आप को चिता में जला ले। तो जितने लोग भी वहाँ पे चिल्ला रहे हैं, उसको इंसाइट कर रहे हैं, इंस्टिगेट कर रहे हैं बेसिकली, वो सारे लोग जो है यहाँ पे लाइबल होंगे abetment बाय इंस्टिगेशन। देन आता है थर्ड हमारा केस क्वीन वर्सेस उम्मी का। इस केस में चाइल्ड मैरिज की बात की गई है कि कोई भी पर्सन अगर चाइल्ड मैरिज कराता है तो पंडित जी जो चाइल्ड मैरिज करा रहे हैं, उसके गार्जियन जो इस सब चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, वो सारे लोग जो है वो abetment बाय एडिंग जो है यहाँ पे आपके लाइबल होंगे, ठीक है। तो जितने भी लोगों ने शादी कराई एक बच्चे की, है ना, बच्चे की शादी कराना क्या है, क्राइम है, और तो जितने लोग भी उस चीज़ों में इन्वॉल्व होंगे सारे लोग क्या होंगे यहाँ पे abetment के लिए लाइबल होंगे। तो ठीक है, तो ये तीन बेसिकली इंपॉर्टेंट केस है abetment का जो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आगे हम लोग बढ़ते हैं, अबेटर कौन होगा, तो इसकी डेफिनेशन सेक्शन 108 में दी गई है। अबेटर कौन होगा, सेक्शन 108 बताता है कि whoever abet either the commission of an offence, मतलब जो भी सिंपल सी बात है कि मैंने किसी सामने वाले पर्सन को उकसाया है, सामने वाले के साथ कोई एग्रीमेंट किया है या सामने वाले पर्सन को कोई एक्ट करने के लिए कर रहा हूँ और उसमें मेरा कोई जो है कॉन्ट्रीब्यूशन है, ठीक है, तो उन सारे केसेस में मैं जो हूँ वो अबेटर कहलाऊंगा, ठीक है। And the commission of an act which would be an offense if committed by a person capable by law of committing an offense with the same intention or knowledge as that of abettor। मतलब कि अगर उसने कोई ऑफेंस ऐसा किया है, उसके लिए मैंने उस, उसको उकसाया है जिसमें वो पर्सन, सामने वाला पर्सन कैपेबल हो उस ऑफेंस को करने के लिए उस intention और उस नॉलेज के साथ, जैसे जो intention और नॉलेज अबेटर का था। मतलब कि यहाँ पे सामने वाले पर्सन को हमने उत्साह है एक ऐसा ऑफेंस करने के लिए जो पर्सन कैपेबल था, और अगर वो intention और उस नॉलेज के साथ उस, उस ऑफेंस को करता तो वहाँ पे उसकी liability भी बनती। तो सिंपल सी चीज़ है कि abetment में होता क्या है, abetment में बेसिकली intention होता है एक पर्टिकुलर पर्सन का कि कोई क्राइम को करना, लेकिन वो खुद नहीं करता है वो क्राइम, वो उस क्राइम को किसी के थ्रू कराता है। मतलब वहाँ पे एक्टस रियस किसी और का होता है और intention किसी और का होता है बेसिकली, ठीक है। तो सामने वाले के दिमाग में वो intention भी क्रिएट करवाता है, नॉलेज भी क्रिएट कराता है। कभी-कभी intention उसकी सामने वाले की नॉलेज होती भी नहीं है, बस उसके कहने पे वो क्राइम को कर देता है। तो वहाँ पे भी जो है जिसने अबेट किया है उसकी यहाँ पे liability बनती है। इसमें अब बहुत सारे एक्सप्लेनेशन है जो बेसिकली बताते हैं कि अबेटर कौन-कौन होगा और किस किस की यहाँ पे बेसिकली liability होगी। सबसे पहला है एक्सप्लेनेशन वन, वो ये कहता है कि abetment of an illegal omission भी जो है आपका liability होगी। वही जैसे कि पुलिस वाला मैंने एग्जांपल बताया आपको कि कोई पुलिस जो है पब्लिक प्लेस में खड़ा है, उसको आपने उसकी ड्यूटी को परफॉर्म करने के लिए मना कर दिया, उसको अबेट किया कि भैया क्या ज़रूरत है, छोड़ो लोगों को बचाने की, वो लोगों का तो रोज़ का काम है लड़ना, आप सर आराम से चाय वाय पियो, क्या ज़रूरत है उन लोगों को बचाने की, उन लोगों को झगड़े के रोकने की। तो क्या किया आपने वहाँ पे इलीगल ओमिशन करवाया उस पर्सन से जो पर्सन उस काम को करने के लिए लायबल था। आपकी यहाँ पे liability नहीं थी उस काम को करने के लिए, आप पुलिस ऑफिसर नहीं थे, लेकिन सामने वाला पुलिस ऑफिसर था और उसको आपने क्या किया, अबेट किया है, तो यहाँ पे आपकी liability होगी abetment बाय इलीगल ओमिशन, ठीक है। नेक्स्ट आता है एक्सप्लेनेशन टू। एक्सप्लेनेशन टू बात करता है it is not necessary that the act abetted should be committed और that the effect requisite to constitute the offence should be caused. मतलब सिंपल सी बात ये कह रहा है कि यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि आपने किसी को abetment के लिए जो है वो कहा और सामने वाले ने उसको करा ही करा हो, है ना। यहाँ पे ये चीज़ ज़रूरी नहीं, किसी को इंसाइट किया कि यार मारो मारो उसको मारो, ठीक है, और उसने जो है मारने तो गया, फिर उसने सोचा कि नहीं यार इसको मारना नहीं चाहिए, छोड़ दो इसको, उसने वहाँ पे छोड़ दिया, तो आप abetment के लिए लायबल होंगे, सामने वाले ने उस ऑफेंस को किया या नहीं किया, ये चीज़ इमैटेरियल है। थर्ड एक्सप्लेनेशन ये कहता है कि अगर कोई abetment आप ऐसे पर्सन को करते हो जो पर्सन उस ऑफेंस को करने के बाद उसकी कोई liability नहीं होगी, मान लीजिए किसी माइनर को किया हो, है ना, किसी इंसेन पर्सन को किया हो, किसी इंटॉक्सिकेटेड पर्सन को किया हो, तो वो उसको करने के लिए उसके पास गिल्टी intention, गिल्टी नॉलेज वो पर्सन नहीं कर सकता, लेकिन आपके पास वो गिल्टी intention नॉलेज थी और आपने उस गिल्टी intention नॉलेज के साथ वो क्राइम करने के लिए सामने वाले पर्सन को अबेट किया है। जैसे कि सात साल से कम उम्र का बच्चा है, उसको हमने बंदूक दे दी और कहा कि जाके अपने पापा को शूट कर देना बेटा, उसको तो नहीं पता है कि इसका क्या होगा, कैसे होगा, पापा मर जाएंगे, क्या होगा नहीं होगा, लेकिन उसको अबेट करने के लिए आप लायबल होंगे और अगर उसने फादर की डेथ काउज कर दी तो आप abetment टू मर्डर के लिए यहाँ पे बेसिकली लायबल होंगे। ये कहता है हमारा एक्सप्लेनेशन थ्री। देन आता है एक्सप्लेनेशन फोर। एक्सप्लेनेशन फोर बात करता है कि the abetment of an offence being an offence, the abetment of such an abetment is also an offence. मतलब कि आपने किसी दूसरे पर्सन को अबेट किया, मतलब सिंपल सी बात है, इसको ऐसे समझ सकते हैं, ए ने बी को अबेट किया है कि सी को वो अबेट करे कि वो डी का जाके डेथ काउज कर दे, ठीक है, ठीक है, वो डेथ काउज कर दे सी की। तो यहाँ पे ए ने बी को अबेट किया है, बी ने क्या किया, सी को अबेट किया और सी ने जाके डी की डेथ काउज की, तो यहाँ पे सब लायबल होंगे। ये ये नहीं कहेगा सर हमने तो बी को किया था, बी ने मेन जाके सी को अबेट किया है तो मेरी कोई liability नहीं बनती, ए ये नहीं कह सकता। ए ने बी को अबेट किया है कि जाके वो सी को अबेट करे, है ना, तो इस वजह से यहाँ पे दोनों बेसिकली लायबल होंगे। यहाँ पे ये चीज़ की बात करी तो अबेटर ऑफ एन अबेटर जो है वो भी लायबल होगा। देन यहाँ पे फिफ्थ एक्सप्लेनेशन ये कहता है कि यहाँ पे ये ज़रूरी नहीं है कि जो अबेटर है और जिसने क्राइम किया है उनके बीच में यहाँ पे कोई भी एक कनेक्शन हो, कनेक्शन हो कि मतलब उनके उनका मीटिंग ऑफ माइंड होने की यहाँ पे ज़रूरत है बेसिकली, है ना। एक पर्सन ने कहीं से इंस्ट्रक्शन दिया है और सामने वाले पर्सन जो है उस उस चीज़ को फॉलो कर रहा है और उनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है और एग्रीमेंट के बिना पे जो सामने वाला पर्सन है वो उस क्राइम को करता है, तो वहाँ पे दोनों की liability होगी, मतलब उसको abetment की liability मिलेगी पहले वाले पर्सन को और दूसरे वाले पर्सन को उस क्राइम को करने की। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर कोई पर्सन है वो पाकिस्तान में बैठा है, पर्सन ए है, ठीक है, उसने वहाँ से जो है सी पर्सन को अबेट किया। अब सी पर्सन जो है वो ए को नहीं जानता है, है ना, इन दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ, इसमें कोई नॉलेज नहीं है, या फिर बीच में एक और पर्सन है, यहाँ पे हम बी मान लेते हैं, बी को उसने बताया कि किसी सी पर्सन को तुम पकड़ो और उससे जो है वो डी नाम का क्राइम करवा दो, किसी की डेथ करवा दो, है ना, डेथ करवा दो। अब यहाँ पे सी जो है वो ए को नहीं जानता है, इसने बी के थ्रू ही सारे इंस्ट्रक्शन इसको मिलते थे। बोलते होता है ना कि जब टेररिस्ट वाला मामला आता है तो वहाँ पे कहता है ऊपर से हमें इन्फॉर्मेशन आई है, तो ऊपर से इन्फॉर्मेशन कौन है, ऊपर में कौन बैठा बंदा है, उसको हम इस सी को उसके बारे में नॉलेज हो या ना हो, ये इमटेरियल है। यहाँ पे अगर एग्रीमेंट होता है और ये लोग उस एग्रीमेंट के बिहाफ पे काम कर देते हैं, किसी की डेथ काउज कर देते हैं, तो ये सारे लोग फिर यहाँ पे बेसिकली लाइबल होंगे और यहाँ पे ए जो है वो abetment के लिए लाइबल होगा और सी जो है वो बेसिकली आपका ऑफेंस को कमिट करने के लिए लाइबल होगा, ठीक है।
अब आता है section 108 A. Section 108 basically बात करता है abetment in India of offence outside India, मतलब कि कोई इंडिया में बैठा हुआ आदमी है, उसने बाहर किसी पर्सन को अबेट किया है कोई क्राइम को करने के लिए। बाहर से अंदर की बात तो हमने यहाँ ऊपर पढ़ ली, एक्सप्लेनेशन 5 में पढ़ ली, लेकिन कोई इंडिया में बैठा है और बाहर किसी कंट्री में किसी पर्सन को अबेट कर रहा है कि वहाँ पे वो कोई क्राइम करे तो उसकी liability यहाँ पे होगी, ठीक है। क्या कहता है, a person abet an offence within the meaning of this code who in India abet the commission of an act without और beyond India which would constitute an offence if committed in India. मतलब कि वो अगर इंडिया में करवाता उससे वो ऑफेंस तो इंडिया में वो ऑफेंस होता, और वही ऑफेंस उसने क्या करवाया उससे दूसरी कंट्री में करवाया है, ठीक है। ये बेसिकली अमेंडमेंट एक्ट 1895 के थ्रू आया था और ये जो है बेसिकली जो डिसीजन आया था बॉम्बे हाई कोर्ट का क्वीन इम्प्रेस वर्सेस गणपत राव रामचंद्रा के केस को, इसको जो है ओवर रूल करने के लिए आया था बेसिकली, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया गया है कि A in India instigate B a foreigner in Nepal to commit murder in Nepal, A is a guilty of abetting murder, ठीक है। ए यहाँ पे बैठा था, इंडिया में बैठा, उसने नेपाल में किसी पर्सन का अबेट किया है कि वो नेपाल में मर्डर काउज कर दे और उसने नेपाल में मर्डर कर दिया, तो यहाँ पे क्या होगा, वो abetment ऑफ मर्डर के लिए यहाँ पे लाइबल होगा सेक्शन 108 के अंडर में, ठीक है। तो आई होप abetment, अबेटर और abetment आउटसाइड इंडिया जो है ये तीनों कंसेप्ट आपको क्लियर हो गए होंगे अच्छे से। अब हम लोग मूव करेंगे criminal conspiracy के ऊपर। Criminal conspiracy जो है पहले नहीं थी बेसिकली, अगर हम बात करें तो criminal conspiracy को बाद में जो है 1913 के अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जो है इसको इंसर्ट किया गया है। इसको चैप्टर 5A में सेक्शन 120A से 120B, मतलब कि बेसिकली अगर हम बात करें तो दो ही इसके सेक्शन है जिसमें इसको ऐड किया गया था। इसकी हम बात करें तो सेक्शन 120A जो है वो criminal conspiracy की डेफिनेशन बताता है। ये कहता है कोई भी ऐसा एग्रीमेंट दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच में होता है कोई भी इलीगल एक्ट को करने के लिए या कोई लीगल एक्ट को बाय इलीगल मीन से करने के लिए। अब अगर इलीगल की बात करेंगे तो हम लोग सेक्शन 43 आईपीसी का देखते हैं, उसमें जो है इलीगल की डेफिनेशन दी गई है। कोई भी ऐसा सिविल एक्ट को करने के लिए भी आप इलीगल एक्ट कर सकते हैं, है ना, कोई अदर एक्ट को करने के लिए या कोई ऐसा एक्ट जो कि आईपीसी में पनिशेबल है, वो सारी चीज़ें इलीगल में आती हैं आपकी। तो यहाँ पे क्या कहना है, यहाँ पे ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपने कोई एग्रीमेंट किया है, यहाँ पे दूसरे पॉइंट के लिए यहाँ पे ये चीज़ कही गई कि अगर आपने कोई एग्रीमेंट किया है यहाँ पे, तो वहाँ उस एग्रीमेंट के साथ जो है कोई एक्ट भी होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप criminal conspiracy में लाइबल होंगे। मतलब एग्रीमेंट के लिए एक्ट हो रहा है वो, ठीक है, आप उस एक्ट नहीं कर रहे, उस एक्ट को नहीं कर रहे, उस एग्रीमेंट के लिए एक्ट कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे आपने यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट बनाया कि हम और आप मिलके जो है वो क्या करेंगे, किसी का मर्डर करेंगे, ठीक है। तो आपने भी ये एक्ट किया है इस एग्रीमेंट को बनाने के लिए, आपने मर्डर नहीं का किया। देखिए यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यही चीज़ डिफरेंस है आपका abetment में और आपका criminal conspiracy में। Criminal conspiracy में और abetment by criminal conspiracy में यही डिफरेंस है। Abetment by criminal conspiracy में जो एक्ट के लिए एग्रीमेंट किया गया है वो एक्ट होना ज़रूरी है, और यहाँ पे जो एक्ट के लिए criminal conspiracy की गई है उसके लिए वो एग्रीमेंट के लिए कोई एक्ट होना ज़रूरी है, ठीक है। यही चीज़ दोनों में डिफरेंस बताता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो। देन इसके बाद आता है Rajendra versus state NCT of Delhi 2019 का बहुत इंपॉर्टेंट केस है। इसमें बताया गया था कि एग्रीमेंट जो होगा criminal conspiracy में, उसमें जो है इस्टेब्लिश करने के लिए तीन चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला कि कोई ऑब्जेक्ट होना चाहिए, क्रिमिनल ऑब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है, पर्सन का, कि हम ये एक पर्टिकुलर काम को करने वाले हैं और ये काम कैसा होना चाहिए, क्रिमिनल इन नेचर का होना चाहिए। दूसरा, there must be a plan और scheme embodied means to accomplish that. एक प्लान होना चाहिए कि इस क्राइम को हम लोग इस तरीके से करेंगे, है ना, हम लोग यहाँ जाएंगे, यहाँ से जो है इस सामान को खरीदेंगे, वहाँ जाके फिर इस तरीके से इस घर में घुसेंगे, इस घर में घुस के फिर यहाँ पे इसका जो सोना चांदी सब रखा हुआ है उसको हम निकालेंगे और यहाँ से हम ऐसे करके भागेंगे, है ना। मूवी वगैरह में आप देखते होंगे पूरा प्लान जो है बनता है। तो जो भी क्रिमिनल ऑब्जेक्ट है उसको अचीव करने के लिए एक प्लान स्कीम जो है वहाँ पे बनाई गई हो। And the third point is there must be an agreement between two or more person to cooperate for its accomplishment. मतलब कि यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच में एक एग्रीमेंट होना ज़रूरी है। एक इंसान जो है criminal conspiracy नहीं कर सकता, क्योंकि एक इंसान अगर करेगा तो वो फिर आपका intention में आ जाएगा और वहाँ पर फिर वो liability नहीं होगी, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा एक पर्सन जो है criminal conspiracy नहीं क्रिएट कर सकता, हमेशा दो या दो से ज़्यादा के बीच में होना चाहिए। और वो किस लिए होना चाहिए, कोई इलीगल एक्ट करने के लिए या कोई legal act by illegal mean से। मतलब कि जैसे कि फॉर एग्जांपल के तौर पे कोई इंसान किसी को घूस दे रहा है इसलिए कि वो एक जजमेंट दे दे किसी पर्टिकुलर में, या कोई हमने पुलिस हम पुलिस को घूस दे रहे हैं कि आप जो है किसी कैदी को छोड़ दो, तो वो कैदी को छोड़ना जो है एक तरह से लीगल एक्ट हो सकता है, जजमेंट देना जो है एक लीगल एक्ट हो सकता है, लेकिन हमने वो जजमेंट क्या है इलीगल मीन से करवाया, हमने वहाँ पर घूस देकर करवाया, तो यहाँ पर क्या होगा, liability आ जाएगी वन ट्वेंटी बी ए और बी में, ठीक है। अब यहाँ पे दो बहुत ही इंपॉर्टेंट केस हैं इसके। केस का नाम है Bhimbar Pradhan versus state of Orissa, 1954 का ये केस है, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में क्या कहा है, सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में ऑब्जर्व किया है, it is not essential that more than one person should be convicted of the offence of criminal conspiracy. एक criminal conspiracy के ऑफेंस में ये ज़रूरी नहीं कि एक से ज़्यादा ऑफेंस पर्सन को सज़ा हो, बस ये प्रूफ करना ज़रूरी है कि यहाँ पे दो या दो से ज़्यादा लोग जो हैं वहाँ पे एक criminal conspiracy में इन्वॉल्व थे। मतलब पता ये लगता है कि चार पांच लोगों ने मिलकर ये क्राइम किया, लेकिन हमने पकड़ा एक ही लोगों को है, एक ही लोगों को हम पकड़ पाए, बाकी सब लोग भाग गए। लेकिन बस ये कंफर्म था कि यहाँ पे जो क्राइम किया गया है वो एक लोगों से नहीं, दो या दो से ज़्यादा लोगों के एग्रीमेंट के थ्रू ये क्राइम को किया गया है, तो वहाँ पे ये liability बेसिकली हम कहें तो आ जाएगी। देन आता है state of Tamil Nadu versus Nalini. Nalini जैसे जिसको आप जानते हैं कि इस केस को राजीव गांधी असैसिनेशन केस के नाम से भी जाना जाता है। तो इस केस में कहा गया था कि जो एक्यूज्ड होगा, ठीक है, एसेसिनेशन जिसने किया है of the accused, assassination of the accused with the main accused, ठीक है, association of the accused with the main accused और knowledge of the conspiracy would not make the accused a conspirator, agreement is sine qua non for the offence. मतलब कि एक दूसरे के साथ एसोसिएट था, मतलब जिस इंसान ने क्राइम करवाया है और जिस इंसान ने क्राइम किया वो दोनों एक दूसरे के साथ एसोसिएट थे, ये ज़रूरी नहीं है। यहाँ पे ये ज़रूरी है कि दोनों के बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए, दोनों का मीटिंग ऑफ माइंड होना चाहिए, दोनों मिल के जो है उस क्राइम को करने के लिए दूसरे वाले ने ये एग्रीमेंट किया हो कि हाँ मैं इस क्राइम को करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ ज़रूरी नहीं, नॉलेज होना चाहिए एक्यूज़ के बारे में, मेन एक्यूज़ के बारे में पता होना चाहिए कि हाँ ये हम लोग को इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे ज़रूरी नहीं है। ज़रूरी ये है कि दोनों के बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए। और ये भी एक पॉइंट है जो हमारा abetment ऑफ Conspiracy और Conspiracy में डिफरेंस क्रिएट करता है, ठीक है। देन आता है Criminal conspiracy is a continuing offence, तो जितनी भी स्टेजेस में criminal conspiracy होगी सारे स्टेजेस में वो लायबल होगी। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे ए और बी है, उसने फर्स्ट स्टेज में जो है वो एक ऑफेंस तैयार किया, उसको फिर सेकंड स्टेज में यहाँ पे उन्होंने सी को यहाँ पे मिलाया है, फिर थर्ड स्टेज में जाके उन्होंने यहाँ पे डी को मिलाया है। तो जब यहाँ पे डी की बात आएगी, डी की liability की बात आएगी, तो डी ये नहीं कहे कि हम ओनली ऑन थर्ड स्टेज पे यहाँ पे लायबल हैं, सी फर्स्ट और सेकंड स्टेज पे लायबल नहीं होंगे। आप सारे स्टेज में आपको यहाँ पे बेसिकली कहें तो लायबल किया जाएगा। यही चीज़ बेसिकली ये पूरा का पूरा ये बात कहता है कि एक कंटिन्यूइंग ऑफेंस है, तो आप किसी भी स्टेज पे उस criminal conspiracy के मेंबर बने हो, criminal conspiracy आपने बनाई हो, आप सारे स्टेज के लिए लायबल होंगे। ए बी जो है वो भी चारों स्टेज के लिए लायबल होगा, सी भी चारों स्टेज के लिए लायबल होगा और डी भी चारों स्टेज के लिए यहाँ पे लायबल होगा। यही बेसिकली यहाँ पे कहता है। देन आता है पनिशमेंट। तो दोनों की पनिशमेंट एक साथ मैंने इसलिए मेंशन करी है कि ये चीज़ आपको समझने में आसानी होगी। पहले कहता है कि पनिशमेंट ऑफ abetment के लिए पनिशमेंट क्या होगी। अगर कहीं भी आपको abetment की पनिशमेंट नहीं दे रखी है तो वहाँ पे आपकी पनिशमेंट वो होगी जो उस ऑफेंस की पनिशमेंट होगी। ठीक है, मतलब के लिए मर्डर के लिए अगर मान लीजिए हमने कोई पनिशमेंट नहीं बताई रखी है कि abetment की पनिशमेंट क्या होगी, तो मर्डर की जो पनिशमेंट है वही आपके abetment ऑफ मर्डर की पनिशमेंट होगी। तो जब भी आप आईपीसी पढ़ते हैं तो बेसिकली आपको देखने को मिलेगा वहाँ पे कि यहाँ हर एक ऑफेंस के abetment की, जैसे कि अगर हम बात करें एसिड अटैक, तो एसिड अटैक के अटेम्प्ट की, थ्रो की और एडमिनिस्टर की भी पनिशमेंट है और उसके abetment और अटेम्प्ट की भी पनिशमेंट है, है ना। तो ऑलरेडी उनकी अगर पनिशमेंट दी है तो यहाँ पे उसकी कोई पनिशमेंट नहीं होगी, जो पनिशमेंट वहाँ दे रखी है वही मिलेगी। लेकिन अगर कोई एक्सप्रेस प्रोविजन उसके abetment का नहीं दिया रखा है तो वही पनिशमेंट दी जाएगी जो उस ऑफेंस की पनिशमेंट है। फॉर एग्जाम्पल के तौर पर हम देख लें कि थेफ्ट के अटेम्प्ट abetment की कोई पनिशमेंट नहीं है, तो उसके abetment की पनिशमेंट क्या होगी, वही जो सेक्शन 379 में दे रखी है, मतलब कि मैक्सिमम 3 ईयर। ठीक है, ये बेसिकली आपको ऐसा समझना है। देन आता है 120 बी जो आपका criminal conspiracy की पनिशमेंट की बात करता है। ये कहता है कि अगर कोई ऐसा ऑफेंस के लिए आपने Conspiracy की है जिसमें सज़ा जो है वो 2 साल से ज़्यादा है और रिगरस इंप्रिजनमेंट है या आपकी लाइफ इंप्रिजनमेंट है या आपकी डेथ पनिशमेंट है, तो वहाँ पे वही सज़ा होगी जो आपकी abetment की है। तो abetment में जो सज़ा मिलती है उस क्राइम को करने के लिए, वही आपकी उस क्राइम के criminal conspiracy की सज़ा मिलेगी। लेकिन कोई ऐसा ऑफेंस है जिसकी सज़ा जो है वो 2 साल से कम है, तो आपको यहाँ पे सज़ा सिर्फ और सिर्फ 6 महीने तक की मिल सकती है या फ़ाइन मिल सकता है उसके ऊपर, या फिर दोनों उसके ऊपर लगाया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एग्रीमेंट किया है आपने, उस क्राइम को करने का एग्रीमेंट किया, अभी आपने क्राइम नहीं किया, आपने एग्रीमेंट किया है, 2 या 2 से ज़्यादा लोगों ने सिर्फ एग्रीमेंट किया है। तो यहाँ पे अगर छः महीने 2 साल से कम उम्र का वो कम साल की सज़ा वाला वो ऑफेंस है, तो यहाँ पे आपको सिर्फ 6 महीने तक की सज़ा मिलेगी, और 2 साल से ज़्यादा है जिसमें रिगरस इंप्रिजनमेंट मिल सकती है या फिर लाइफ इंप्रिजनमेंट मिल सकती है या फिर आपको डेथ पेनल्टी मिल सकती है, तो वही सज़ा मिलेगी जो आपकी abetment में सेक्शन 109 से लेकर जो है आपकी 120 तक है। ठीक है, तो ये बेसिकली आपका पूरा का पूरा जो है डिटेल में हमने आज जो है abetment और criminal conspiracy को डिस्कस किया। आई होप आपको इस वीडियो में इस दोनों टॉपिक के ऊपर जो भी कंसेप्ट था वो क्लियर हो गया होगा। आपके लिए एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है कि जुडिशरी का रामबाण course legalstix law school लेकर आया है। इस कोर्स को आप परचेस कर सकते हैं, वेबसाइट पे हमारी इसकी पूरी डिटेल है। इसके कोर्स सेक्शन में हमारी वेबसाइट के जाएंगे अगर आप, तो वहाँ पे आपको ये कोर्स आपको फर्स्ट में ही मिल जाएगा। अगर आप मेरा कोड यूज़ करेंगे के आर के ट्वेंटी तो आपको इस कोर्स पर ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है। मिलते हैं ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and have a great day.